वसु देव फिर कंस से निवेदन करता है कि महारती आप शूर वीर हैं आपको ऐसा पाप नहीं करना चाहिए क्योंकि देव की का तो इसमें कोई कसूर नहीं है आपकी शत्रू देव की नहीं बलकि इसका आठवा पुत्र है अतै मैं एक सुझाव देता हूँ कि हम दोनों को आप अपनी जेल में रख लीजिए और जिस संतान को आप चाहें उसी को जनम लेते ही मार दिया करना इस परकार आप अपनी बहन के मारने के पाप से भी बच जाएंगे तो प्रेमियो कंस की समझ में यह बात आ गई और देव की वैवसु देव को जेल में डाल दिया जो भी संतान पैदा हुई कंस ने सभी को मोत के घाट उतार दिया इस परकार छे कन्याओं को कंस मार चुका था और अब तो सात्वा गरब छीन होने के पश्चात सम नारान को आठवे पुत्र के रूप में आना है विश्णू जी ने तो पहले ही अपनी योग माया अर्थात भगवती को बुला कर कहा था कि देवी तुम तो गोकुल में नंद के घर ये सोदा के उदर में जाओ और मैं देवकी के उदर में इस परकार बचन बद नारान ने आठवे पुत्र के रूप में देवकी के गरब से जेल के अंदर जनम ले लिया बच्चे के जनम लेते ही देवकी के मन में ख्याल आया कि किसी परकार से इस पुत्र की जान बच जानी चाहिए और अपने पती वसुदेव से कहा कि पती देव आप तुरंत इस बच्चे को बचाने का परबंद करिये लेकिन ऐसा है वसुदेव क्या करता बहुत अधिक घबराया आखों में आशु आ गई और फिर क्या कहता है मेरे हुए कायु मंगना मरे का शोक मैं दिल बज्जर का कर गया सूँ दुख दर्दां की पोट देव की सर बोजा धर रासूँ खुए कायु मंगना मरे का शोक मैं पज्जर का कर गया सूँ दुख दर्दां की पोट देव की सर बोजा धर रासूँ हाँ चोदै साल तक घरां बाप के गेटी सुखते खावे तरुण अवस्था पती के सन में सुकते युमर बितावे बालक पन में सेवा करके अनहद धर्म कमावे पती का रूप सतीन मोले जब पुतर बन के आवे रे पुतर बन के आँ है पती का रूप सती की शक्ती मैं तो धर्म तो होता फिर रासूँ दुख दर्दा की पोट देव की सर वो जा धर्यासूँ हाँ लोग के हैं से लोग के हैं हमने भी बेरा परचाती के मागा को ना आया सूँ कुछ काम करने तड के पर सूँ जा को ना हम जैसे हत्यारा ने भी या मोत नी माने खा को ना हत्यारा के तैसो सो बिचे पन में सर के ना को ना पन में सर के ना को ना बल्ला आसात्र स्नाम हमाया मैं मैं ते चोगर देत घिर जासूं दुखदर दां की पोट देव की सर बोट जाधर र्यासूं हद छाती बस तेरी देव की मैं तेरी तरफ लखा र्यासूं इसकी रसन ने मन दिखा दे मैं के इस तैना रासूं इसकी बूल मन याद करेगी मैं बहुत घणा दुख पा र्यासूं छे जाए मन छे मरवा दिये बहुत घणा हत्यारासूं हाँ दिन लिकड़े ते यो मारा जागा दिन लिकड़े ते मारा जागा मैं तो आठ साल के दर र्यासूं दुख दरदां की पोट की सर बोजा धर र्यासूं उयका मना मरे का छोकत दे बच्चर का कर लासूं दुख दरदां की पोट देवे के सर बोजा कर लासूं हाँ गंणा जमना तिर बैनी तिन्नों जान लिये जाची के मां प्रह्मा विष्णू शिव जी तिन्नों मान लिये जाची के मां बालकपन में सेवा करके ज्यान लिया जाची के मां गुरु लख मीचन की सेवा करके ध्यान दिया जाची के मां दार दिया बाठी के मां सत्गुर की नईया मैं बैठे के मैं तीस साल पे तिर जाचूं दुख दर्दां की पोटे देवे के सरबो जाधर जाचूं विए भयम नाम्बर का चोगदल पत्र का कर्याचूं